करने का अधिकार यह डिमोक्रेसी के लिए बड़ा खतरनाग दवर है और मुल्क बड़े नाजुक दवर से गुजर रहा है और वकील सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट कम्मूनिटी है इस पूरे देश में दुर्भाग है कि एक वक्त था आजादी के बाद हर वकील के किते पार्लामेंट का चुनावल होता था एमेल होता आज गुंडे लुच्चे लफंगे हम क्रिटिसाइज करते हैं एक आदमी लाखों करोड़ों को पर फीज लेने वाले लोग हिम्मत नहीं जुटा सकते हुँंके लिए पैसा अलग है जन सेवा नहीं है नंबर टू इवियम जब आप जानते हैं प्रिट्रॉल को कण्ट्रोल किया जा सकता है यह बहुत आम है तो कि यह बाहर बैट के किसे के जो इवियम का रिमोट है उसको कंट्रोल कर सकता है लाजा एवियम का करते हैं कि जगां बैले जो अगर नहीं भी हो तो 50% at least ऑपर से बाजिता हैं मैं उसक मेरा यह है कि दोनों चीज के इते हम समर्ष हम अरे अपने नंबर पर बोलो या तो तो तेरा नंबर आजे तो बोल दियो सुनने से बढ़े इस परश्ट बात है कल टिकेट साब में विगार मैं सहमत हों से भारत के अंदर जो बड़े-बड़े धनकुबेर हैं बड़े-बड़े पुनिप्रती हैं पूरा राज उनका चल रहा है और जो वरकस हैं पीजेंट्स हैं गरीब लोग हैं उन सब को जो है उ उनके मुव्मेंट्स को उनके इंडिपेडंट्न मुव्मेंट्स को कुछला जा Caribे पूरे देश के अंतर यह किसानों नहीं का पार्ट है उन्हों पूंजी पतियों ने ब्रिटिश पूंजी पतियों से भीक में सत्ता ली थी समझोता करके हमारे सुतनता संघश के साथ घद्दारी करके मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा उन्होंने सत्ता ली थी और उसके उनिस सो सैतालिस के बाद जिस किसम का राज कायम किया है आज हम बार इस्थ के आप देख रहे हैं आप देखें किसानों के रासे में कीले मिचा दी गई है किसानों के खिलाफ ऐसे युद्ध चेड़ दिया गया है जैसे किसी शतुल देश्च के खिलाफ चाड़ा गया हूा तो यह जो सरकार है यह निश्चित रूप से एक मुठी भर लोगों की सरकार है जो पिरामिड के उपर बैठे हुए हैं टॉप पे बैठे हुए हैं और मैं नाम लेकर कहूंगा तो अडानी और अम्बानी हैं और उनकी क्लास की यह सरकार है यह और तो आम साधान आदमी हैं उसमें हम इसमें हम हम वकील हैं सारे यह स्थिती देश के अंदर हैं तो यह जो इलीट है यह अपस में बिला हुआ है राज कर रहे हैं जो हमारे प्रेजिदेंट साब ने अभी बयान दिया चिठी दी लिख करके तो यह उसी का हिस्सा है यह सारा एलीट एक दूसरे को सपोर्ट करता है जो आम सादान लोग हैं उनके खिलाफ करता है तो इस देश के अंदर आम सादान वकील हैं डॉक्टर हैं ठीच बिसान हैं मजदूर हैं यह सब एक हैं इनके सबके हित एक हैं और आज जो हम खड़े हुए हैं यह इनी की सपोर्ट में खड़े हुए हैं यह डिमोक्रिसी है जो में धानली हो रही है या नहीं हो रही है लेकिन इए बात है कि पूरे देश में इवियम का बहुत ही व्यामत वि रोध है। मुझार लोगों को छोड़ दें जो सर्कार के साथ हैं तो आम तोर से जानता है यह सस्पेक्ट कर रही है इस बात का अंदेशा है कि एवियम में धानली हो रही है और अगर हो रही है तो हम यह निश्चित रूप से बोल रहे हैं यह रिजूलीशन डाल रहे हैं तो यह जो संगयचा इसको आगे बढ़ाए जाए मिलकर इसको